दोस्तों, पिछले काफ़ी दिनों से, आप यूँ कह रहे हैं कि दस बारह दिनों से जब से लॉकडाउन हुआ है या उससे कुछ विगत तीन चार दिन पहले की बात बात है, जिस तरह से लगातार देश में अफरा तफरी का माहौल है और इसमें इस अफरा तफरी के माहौल में सबसे ज़्यादा जो है किसान, गरीब लोगों की लगातार जो है भुखमरी से हत्याएं हो रही हैं, लगातार जो है वो आ, किसी न किसी तरह से शिकार हो रहे हैं। मैं कल रिपोर्ट देख रहा था, तमाम तरह के सोशल मीडिया पे लगातार वो वायरल हो रही हैं, ट्विटर पे, फेसबुक पर। मुझे रहा नहीं गया, मैं काफ़ी दिन से इस बात को लेकर सोच रहा था कि आखिर इस मुल्क में हो क्या रहा है। हालांकि मैंने वो दिन नहीं देखे नाइनटीन फोर्टी सेवन का, लेकिन हमारे आ, लोग कह रहे हैं, बाप दादा कह रहे हैं, हमारे कुछ लोग कह रहे हैं, बूढ़े बुजुर्ग कह रहे हैं कि जिस तरह का माहौल नाइनटीन फोर्टी सेवन में था, ठीक उसी तरह का, उससे भी कहीं दुर्लभ स्थिति इस समय मुल्क में है। कि आखिर वजह क्या है कि लोग जो है पलायन कर रहे हैं। क्या किसी को पलायन करना अच्छा लगता है क्या? कोई पैदल हजार किलोमीटर, बताइए, दिल्ली से पैदल लोग जा रहे हैं, आरा, बक्सर, लखनऊ, कानपुर और तमाम ऐसे शहर जो उत्तर प्रदेश के हैं, तमाम ऐसे शहर जो हरि, हरियाणा के हैं, वहाँ लोग पैदल जा रहे हैं, पंजाब तक पैदल जा रहे हैं, राजस्थान तक पैदल जा रहे हैं। ये कैसी सरकार है? क्या इन तमाम लोगों को ये पूछना नहीं चाहिए कि जो वादा आपने कहा था कि सबका साथ सबका विकास, आज कहां चले कहां चला गया ये सबका साथ सबका विश्वास? क्या ये सवाल नहीं पूछना चाहिए कि जो लोग जिनको वो लोग कह रहे हैं, जो लोग पैदल जा रहे हैं, वो लोग कह रहे हैं कि कोरोना वायरस से तो हम बाद में मरेंगे, पहले हम भुखमरी से मरेंगे। छोटे बच्चे हैं, नौनिहाल से बच्चे, जिनको ये नहीं पता कि हमारा हमारा मुल्क क्या, हमारा मुल्क का नाम क्या है, हमारी हमारे पिता का क्या नाम है। इतनी छोटी छोटी बच्ची पैदल जा रही हैं उस सड़कों से जहां ऐसे उनके उनके पाँव में छाले पड़ रहे हैं। मुझे देखा नहीं गया, मुझे लगा कि इस पर बात विचार क्यों नहीं हो रही है, क्यों नहीं इस पर सवाल पूछा जा रहा है। प्रधानमंत्री को अचानक से आते हैं और कहते हैं कि मैं माफी मांगता हूं। आप आपको सोचना चाहिए देश के प्राइम मिनिस्टर्स को कि आठ बजे का जो वो समय रखते हैं रात में, और ठीक कह देते हैं कि आज रात बारह बजे के बाद सब कुछ स्टॉप, यानी कि सब कुछ बंद। क्या ये उचित है? क्या ये न्यायसंगत व्यवहार है देश के आ, कानून व्यवस्था को लेकर? क्या ये न्यायसंगत व्यवहार है उन गरीब लोगों को लेकर, उन गरीब गुरुआओं को लेकर जो पर दिन दिहाड़ी मजदूरी करते हैं? आप बताइए, आज से कुछ महीने पहले जंतर मंतर पर कुछ जो है आदिवासी लोग, कुछ मजदूर लोग आए थे प्रोटेस्ट करने। वो ये कहने आए थे कि मेरी जो दिहाड़ी की मजदूरी है उसमें बीस रुपए की, पच्चीस रुपए की बढ़ोतरी करनी चाहिए, क्योंकि उनकी दिहाड़ी जो है पैंतीस रुपये थी, चालीस रुपये थी। महिला की बात मैं कर रहा हूं कि मध्य प्रदेश के जिले से, मुझे याद नहीं है कि वो कौन सा जिला, आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र से आए थे, मेरे पास वीडियो भी है। वो वो कह रही थी कि मेरी जो मजदूरी दिहाड़ी है मुश्किल से पैंतीस रुपये है, इसमें से मैं कहां से अपने बच्चे को पढ़ाऊंगी, क्या खाऊंगी। एक बड़ा सवाल है, क्या इस ये सवाल नहीं पूछना चाहिए देश के ब्यूरोक्रेट से जो लगातार हिंदू मुस्लिम की राजनीति करते हैं प्राइम टाइम सात बजे से लेकर नौ बजे दस बजे की रात को? क्या ये सवाल पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए? आपको बता दें कि जो लोग पैदल जा रहे हैं उन्हें खाने को नहीं, खाने को भोजन तक नहीं है। केजरीवाल सरकार लगातार ये कह रही है कि उनके उन, उनका इंतजामात किया जाएगा, लेकिन कहाँ कर रहे हैं? एक पैकेट मोदी आहार, केजरीवाल आहार के नाम से पैकेट को जो है डिस्ट्रीब्यूट कराने की बात कर रहे हैं, क्या उससे उनकी भूख मिट जाएगी? क्या सोशल मीडिया को दिखाने के लिए है सिर्फ? जो लोग भूखे मर रहे हैं, जो लोग पैदल जा रहे हैं, उन्हें दिखाया जा रहा है कि ये मोदी आहार है, ये केजरीवाल आहार है, ये आपकी आहार है, उसे बस दे दिया, फोटो खिंचा के सोशल मीडिया पे दे दिया, ताकि लोग जो है ज्यादा से ज्यादा इसे देखेंगे और कहेंगे कि केजरीवाल की जो सरकार है बहुत अच्छी तरह से काम कर रही है। सिर्फ ये दिखावे की राजनीति है दोस्तों, ये सिर्फ दिखावे की राजनीति है, काम करने वाली राजनीति नहीं है। क्या इस पर सवाल नहीं उठना चाहिए? मैं देख रहा था कि किस तरह से लोग जो हैं आनंद विहार के तरफ लोग हैं, करोड़ों लोग जा रहे थे, लाखों लोग जा रहे थे। खुदा ना करे अगर किसी एक आदमी को उनमें से कोरोना पॉजिटिव पाया गया तो जो लोग गांव की तरफ अग्रसर थे, जो लोग गांव जा रहे थे, आप यकीन नहीं कर सकते कि क्या होने वाला है इस मुल्क में। आप यकीन नहीं कर सकते कि उस गांव में क्या होने वाला है, उस गांव के जिले का क्या हाल होने वाला है, क्योंकि वहां मुश्किल से दो से तीन वेंटिलेटर अवेलेबल नहीं है। कैसे इलाज करेंगे उनका? इन तमाम बावजूद के बाद भी क्या प्रधानमंत्री जिस दिन ये घोषणा कर रहे थे कि जो है अब आज से लॉकडाउन स्टार्ट हो गया, आज रात बारह बजे से लॉकडाउन स्टार्ट होगा, आज आज रात बारह बजे से सब कुछ स्टॉप हो जाएगा, क्या उनको सोचना चाहिए या नहीं चाहिए? मुझे तो इस बात की हैरानी लगती है, ये प्रधानमंत्री सिर्फ उद्योगपतियों की है, ये देश के गरीब जनताओं की है, जिनको झांसा देकर ये कह रहे थे कि पंद्रह लाख हर एक अकाउंट में आएगा, उन लोग को आज वही लोग सड़कों पर है। आप तो पंद्रह लाख उनके खाते में दे नहीं पाए, आप तो उनको रोजगार दे नहीं पाए, आप उनको कोई तरह की किसी तरह की सुविधाएं तो दे नहीं पाए। आज वो लोग जहां के तहीं हैं और भी स्थिति खराब होते जा रहे हैं। आज आज आप उन्हीं के उन्हीं के उन्हीं के साथ आपने इस तरह की व्यवहार करी है। आप उनके बारे में सोचते ही नहीं हैं। आप सोचते हैं, मुझे पता चला कि सत्ताईस मार्च तक जो है इंटरनेशनल और सॉरी जो है घरेलू फ्लाइटें चली हैं।
क्या इस पर सवाल नहीं उठाना चाहिए? हर एक लोग कह रहे हैं कि भैया इतना डोनेट किया, इतना डोनेट किया। क्या जो लोग डोनेट करें, चाहे तमाम तरह के सेलिब्रिटी हो, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री के सांसद निधि से हो, मुख्यमंत्री के अपने सी एम निधि से हो, जो भी पैसे वो डोनेट कर रहे हैं, क्या उन पैसों का गरीबों के ऊपर खर्च होगा या नहीं होगा? क्या ये सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए? अगर आप खर्च करेंगे तो आपकी रणनीति क्या है, आप किस तरह से खर्च करेंगे, क्या ये सवाल पूछा नहीं जाना चाहिए? आप जब भी हेडलाइंस देखते होंगे तमाम मैगजीन का या फिर प्रिंट मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, तो आपको बिल्कुल मोदीमय ही दिखाई दे रहा होगा। किसी पन्ने पर गरीबों का जिक्र नहीं होता, किसी पन्ने पर गरीबों के भुखमरी से जो लोग आज मर रहे हैं उनका जिक्र नहीं होता। हर पन्ने पे आपको क्या दिखाया जा रहा है मालूम है? उत्तर प्रदेश के योगी सरकार ने हजार बसों की सुविधा दे दी, उत्तर प्रदेश के योगी सरकार ने भूख भुखमरी से जो लोग उन्हें आहार दिया, उत्तर प्रदेश के योगी सरकार ने उन तमाम सुविधा से उन्हें सुविधा मुहैया कराया जो उनकी नीड्स थी। आप बताइए, क्या ये ओछी राजनीति नहीं है? आप सुविधा मुहैया तो करा रहे हैं, आप वो लोग गांव तो आप भेज दोगे, लेकिन जब किसी आ, किसी को अगर कोरोना पॉजिटिव मिला तो आप इलाज नहीं करवा पाओगे। आपके आपके हिंदुस्तान में इतनी, आपके उत्तर प्रदेश में इतनी इक्विपमेंट्स नहीं है, इतनी किट्स नहीं है जो आप उसका आ, आप इलाज करा सकें, आप उसकी जांच कर सके। अगर है तो आप अब से क्यों नहीं जांच करा रहे हैं? बताइए, ये कैसी विडंबना है। कोरोना जो है बीमारी प्लेन के जरिए हिंदुस्तान में प्रवेश करती है, आपने वहां रोक नहीं लगाया, आप गरीब गुरुओं पर जो है सिकंजा कसने का काम कर रहे हैं। क्या ये सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए? और पूछ भी रहे हैं लोग, और पूछने के बाद भी जो है देशद्रोही का नाम दिया जा रहा है। क्या ये सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए? हिंदुस्तान के जो लोग बैठे हुए हैं इस सियासत कुर्सी पर, हुक्मरान से ये पूछा नहीं जाना चाहिए कि आखिर हो क्या रहा है? मुझे लगता है कि इस पर जो है देश के तमाम लोगों को सवाल पूछना चाहिए। ये भक्त नगरी नहीं है, ये गरीबों का नगरी है, जहां आप देख रहे हैं क्या स्थिति है। दिल्ली से जो लोग जा रहे हैं नोएडा एक्सप्रेस वे पे, क्या स्थिति है लोगों का। आनंद विहार पहुंचने के बाद बिलख रहे हैं। अभी हमने देखी कि अस्सी साल की एक जो है महिला है, उन्हें वो वो कल जो है एक दिन पहले उन्होंने चूड़ा चूड़ा खाकर, उनके पास जो भी पैसे थे चूड़ा खाकर चूड़ा खरीदा, उन पैसे खत्म हो गए, वो काट, वो दाना दाना के लिए मोहताज हैं। ये किस तरह का लॉकडाउन है? किसी भी किसी तरह की कोई प्लानिंग नहीं होती इस हुक्मरान के सामने, कोई प्लानिंग नहीं होती, सिर्फ आप इंप्लीमेंट कर दो, जो बोल दिया वो कानून बन जाता है। क्या ये हो क्या रहा है इस मुल्क में? नाइनटीन फोर्टी सेवन का दौर है क्या ये?
ये कोई बंटवारे का दौर है क्या जो आप इस तरह से लोगों को लगातार टारगेट कर रहे हैं? पप्पू यादव, मैंने देखा पप्पू यादव की यादव जी को लगातार सोशल मीडिया पे वो कैंपेन कर रहे हैं, लोगों को पैसे दान कर रहे हैं, खुद रो रो कर जो है फेसबुक उन्होंने लाइव करी थी, रो कर जो तमाम सवाल वो पूछ रहे थे, भावुक हो रहे थे, गरीबों की हक की बात कर रहे थे। वो बता रहे थे कि किसी के पास दस रुपए नहीं है, सौ रुपए नहीं है, वो कैसे जाएंगे, क्या करेंगे इनका, क्या करेंगे आप इन पैसों का, क्या करेंगे इस विश्व गुरु बनाकर आप, जब हिंदुस्तान के अवाम की जिंदगी का हिफाजत आप नहीं कर सके। क्या ये सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए? पूरे मुल्क में अफरा तफरी का माहौल इस तरह से है कि मैं बता नहीं सकता आपको। लोग फोन कर रहे हैं, वीडियो भेज रहे हैं, कोई शादी में गया तो वहीं के वहीं फंस गए। अलीगढ़ अलीगढ़ बिल्कुल पास है, वहां पर लोग शादी में गए थे अपनी फैमिली के साथ। रात को कह देते हैं कि सब कुछ जो है लॉकडाउन है, कर्फ्यू से भी बड़ा कर्फ्यू है, कुछ चलने वाला नहीं है, बारह बजे के बाद सब कुछ स्टॉप। वो लोग फंसे हैं, वो आ नहीं पा रहे, शुगर पेशेंट है वो, उनकी एज सेवेंटी फाइव है, कैसे सरवाइव करेंगे वो, कितना दिन तक रहेंगे रिश्तेदारों के आगे? ये सवाल कहां है? कोई नहीं पूछ रहा है, डिबेट का विषय नहीं बन रहा। ये पूछना नहीं चाहिए हुक्मरानों से ये क्या चाहते हैं आप इस देश की तरक्की के लिए? आप प्राइम मिनिस्टर हैं, ये देश को नरक में गर्त में ले जाने वाले आप हैं। अरे हर जगह की छोरी, आपके अहमदाबाद गुजरात में स्थिति इतनी स्थिति खराब है, बिहार यू पी के लोग फंसे हुए हैं और डंडे मार के उन्हें भगाया जा रहा है, खाना तक मोहताज नहीं, खाना तक, अन्न की एक दाने तक उन्हें नहीं दिया जा रहा है। क्या सवाल नहीं पूछना चाहिए देश के हुक्मरानों से? कर क्या रहे हैं आप? उनके लिए कोई इंतजाम नहीं करेंगे, आप करेंगे जो देश के जो जो लोग बाहर गए कमाने के लिए, जो लोग आपके आर एस एस के खाते में फंडिंग कर रहे हैं, आप उनके लिए सब काम कर रहे हैं। केयर फंड, आपने कुछ दिन पहले ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे केयर फंड आ, लोगों को जुटाने के लिए कहा, आपने अपील की कि आप इसमें डोनेट कीजिए, लोग कर रहे हैं, दो हजार, चार हजार, पांच हजार, एक लाख, दो लाख, डेढ़ लाख, तीन लाख, चार लाख, सब कर रहे हैं। ये पैसा किनके लिए है? गरीबों के लिए है कि आपके उद्योगपति भाइयों के लिए है? ये जो लोग बिजनेस में पूरी तरह से नुकसान जिन्हें हो रहा है इस लॉकडाउन से, आप उनकी आपूर्ति करेंगे उन पैसों से। क्या करने वाले हैं आप? आप ब्यौरा दीजिए, कहां गए आपके ब्यूरोक्रेट्स? उनको बोलिए कि वो देश के आगे अपनी बात रखेंगे, उन केयर्स फंड का बताएंगे कि कहां हमने खर्च किया, क्या आप गरीबों के लिए खर्च कर रहे हैं, किनके लिए खर्च कर रहे हैं?
बताइए उनको। और सबसे ज्यादा कौन है उन लोगों में जो लोग आज पैदल जा रहे हैं? दलित हैं, मुस्लिम हैं, वो लोग हैं। कौन मजदूर होते हैं? मैं आपसे पूछता हूं प्रधानमंत्री जी, मजदूर वर्ग कौन होता है? जिनके पास खाने को एक एक वक्त की रोटी नहीं होती, वो दिहाड़ी मजदूर हैं जो पर दिन दिहाड़ी करके अपना गुजर बसर करते हैं। नोएडा के चार चार किलोमीटर इंटीरियर एरिया में बिल्डिंग बना रहे हैं और आपके उद्योगपति भाइयों का बना रहे हैं। सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए ये? बच्ची, छोटे छोटे नौनिहाल सी, सब तबाह है आपके इस निर्णय से। आपको करना था तो देश की सहमति लेते, पूछते कि हम ये करने जा रहे हैं, आपके पास दो तीन दिन का मोहलत है, आप कर लीजिए, आपको जहां जाना है चले जाइए। आपने कुछ भी ऐसा नहीं किया, आपने लोगों को तबाह किया है, आपने लोगों का जीना हराम किया है। योगी सरकार कह रही है बस दे रहे हैं, एक हजार बस का अनाउंसमेंट उन्होंने किया है। क्या इस बात का इस बात का कोई प्रमाण है जो लोग बस में जा रहे हैं उन्हें उन्हें कोरोना वायरस नहीं है, वो पॉजिटिव नहीं है, वो सुरक्षित महफूज है? आपने जिक्र किया क्या इस तरह का? नहीं किया। इसका खामियाजा हिंदुस्तान भुगतेगी। आपको क्या लगता है आप तो चले जाएंगे, क्या हाल होने वाला है उनका ये हिंदुस्तान की जनता समझ रही है। क्या कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर जी? कुछ ध्यान दीजिए उनको। थाली और ताली बजाने से काम नहीं चलेगा, आपको सोचना पड़ेगा, आपको खर्च करना पड़ेगा उन आदमियों पर जो लोग आज एक जून की रोटी के लिए जो तरस रहे हैं, आंख से आंसू निकल रहे हैं उनके। क्या गलती थी उनकी? किस किस गलती का वो परिणाम भुगत रहे हैं? पूरा मुल्क अफरा तफरी में जी रहा है, सब कुछ तबाह हो गया है। ऐसा क्या क्यों किया आपने? किसी से पूछ तो लेते, कहीं एक मीटिंग तो की, डायलॉग तो कर लिया होता कि ऐसा ऐसा करना है। तीस जनवरी को जब पहला केस आता है तो आप उसके बाद क्यों नहीं एक्टिव हुए? क्यों विदेश से लोगों को बुला रहे थे? जो लोग आपको फंडिंग कर रहे थे, आर एस एस को फंडिंग कर रहे थे, आपको फंडिंग कर रहे थे, आप उनको बुला रहे थे हिंदुस्तान में कि आप आ जाइए फिर हम लॉकडाउन का सिस्टम लगाएंगे। क्या कर रहे हैं? सोचना चाहिए इंसान को। और मैं देश की जनता से अपील करना चाहता हूं कि इस वक्त अगर आप सवाल नहीं करेंगे ना तो आप बहुत पीछे जाने वाले हैं, बहुत पीछे जाने वाले हैं। सवाल कीजिए और हक से कीजिए, ये आपके फंडामेंटल राइट है। प्राइम मिनिस्टर से, ब्यूरोक्रेट से, आपके निजी एम पी जो हैं वहां के, उनसे सवाल कीजिए आप क्या कर रहे हो, नीतियां क्या है आपके पास हमारे लिए। पूछिए उनसे कि क्या खर्च कर रहे हो इस कोरोना वायरस के लिए। नहीं पूछेंगे तो बहुत पीछे जाएंगे। कहते हैं ना प्रधानमंत्री जी, इक्कीस साल पीछे जाएंगे, चला गया पचास साल पीछे। आपने धकेल दिया इस मुल्क को अफरा तफरी के बिना सोचे समझे कदम से। शुक्रिया, जय हिंद।